स्वागत है दोस्तों फिर से मेरे चैनल पर आपका। आज की Expressway की जानकारी देने से पहले मध्य प्रदेश में होने वाले चुनाव के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों, भारत में अभी पांच राज्यों में चुनाव होने हैं और उनकी तारीखों का भी ऐलान किया जा चुका है। सभी दल अपने अपने राज्यों में चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं और पूरी मेहनत से वोटरों को रिझाने में लगे हुए हैं। लेकिन भारत में सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश के चुनाव पर सबका ध्यान लगातार बना हुआ है। मध्य प्रदेश को भारत का दिल कहा जाता है और हर इलेक्शन में यहाँ हर पार्टी के बीच में फाइट बहुत ही कठिन होती है, क्योंकि मध्य प्रदेश में बहुत ही पढ़े लिखे वोटर हैं। उन्हें पता है कि किस पार्टी के उम्मीदवार को जीताना है, क्योंकि वहां के लोग शिक्षित होने के साथ साथ समझदार भी हैं। मैं आप सभी से अपील करता हूं कि अगर आपके यहां भी इलेक्शन होते हैं तो आप उन्हीं को वोट करें जो भारत को आगे ले जाने के लिए कार्य करे। तो चलिए आज बात करते हैं मध्य प्रदेश में बनने वाले इस Expressway के बारे में। मध्य प्रदेश को जल्द ही एक नए Expressway की सौगात मिल सकती है। इस नए हाई स्पीड रोड का नाम होगा vindhya Expressway. MP से गुजरने वाला ये चौथा Expressway भोपाल और सिंगरौली के बीच बनेगा। यह Expressway भोपाल, दमोह, कटनी, रीवा, सीधी से होते हुए सिंगरौली को कनेक्ट करेगा। 676 किलोमीटर लंबे इस Expressway के दोनों तरफ इंडस्ट्रियल बेल्ट डेवलप किया जाएगा। इससे उद्योग और कारोबार को बढ़ावा मिलने की उम्मीद जताई गई है। Expressway की घोषणा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की थी। Expressway बनने के बाद राजधानी भोपाल और सिंगरौली के बीच आवाजाही आसान हो जाएगी। Expressway की घोषणा करते हुए सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा था कि विंध्य Expressway क्षेत्र के लोगों के विकास के लिए काफी अहम साबित होगा। इस Expressway के जरिए भोपाल और सिंगरौली सहित राज्य के कई जिले और भी जुड़ेंगे। यह Expressway जिस इलाके से गुजरेगा वहां उद्योग और कृषि के लिए बेहतर कनेक्टिविटी मिलेगी। भोपाल से सिंगरौली के बीच विंध्य Expressway बनेगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक सरकार की ओर से एक्सप्रेस का ब्लूप्रिंट तैयार कर लिया गया है। अधिकारियों का कहना है कि विंध्य Expressway मध्य प्रदेश के डेवलपमेंट को और तेज गति देगा। इसके दोनों तरफ इंडस्ट्रियल क्लस्टर बनाए जाएंगे। इन इलाकों में जरूरत के मुताबिक उद्योग के लिए जमीन का आवंटन किया जाएगा। बताया जा रहा है कि फिलहाल Expressway को छह लेन बनाने की तैयारी है। बाद में इसके अपग्रेड कर आठ लेन का भी किया जा सकता है। माना जा रहा है कि देश के बाकी Expressway की तरह इसमें भी 120 किलोमीटर की रफ्तार पर गाड़ियां चल सकेंगी। फिलहाल राज्य सरकार की ओर से इस Expressway के निर्माण की शुरुआत करने की जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन माना जा रहा है कि साल के अंत तक जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। फिर अगले साल तक इसका निर्माण शुरू किया जा सकता है।
सरकार का कहना है कि Expressway बनने से न केवल आवागमन की सुविधा बेहतर होगी, बल्कि यह मध्य प्रदेश के विकास के नए मॉडल के तौर पर भी उभर कर सामने आएगा। इससे विंध्य क्षेत्र का भी तेजी से विकास होगा। यह एक्सप्रेस से भोपाल से शुरू होकर सिंगरौली तक जाएगा। इसके दोनों तरफ इंडस्ट्रियल क्लस्टर बनाए जाएंगे। इससे कई जिलों के लोगों को रोजगार से नए अवसर भी मिल सकते हैं। दोस्तों, मध्य प्रदेश अब पहले जैसा नहीं रहा। पहले के मध्य प्रदेश को देखा जाए तो आज के समय में मध्य प्रदेश पूरी तरह से बदल चुका है। भारत में आप कहाँ रहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और अगर आपके यहाँ पर Expressway है तो वो कैसा है इसकी जानकारी ज़रूर दे। स्टोरी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करना न भूले। जय माता दी।